नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है Gurukul of Sciences में। मैं Dinesh Sharma और सर जी देखें हम लोग क्या कर रहे हैं, real analysis ऐसा ही कर रहे हैं सर जी। तो आज का जो अपना कार्यक्रम है ना सारा का सारा, वो रहने वाला है सर अपना प्रॉपर्टीज ऑफ integrable फंक्शंस। तो आज हम बात करेंगे कि किसी integrable फंक्शंस की सर क्या-क्या प्रॉपर्टीज रहती हैं और उन प्रॉपर्टीज से जुड़े सर सवाल देखेंगे और एक क्वेश्चन देखेंगे अपना जो यूपीएससी में आया हुआ है 2008 का। तो इससे पहले कि सर आज का हम लोग कार्यक्रम स्टार्ट करें, थोड़ा सा क्या कर लेते हैं सर, एडवर्टीजमेंट कर लेते हैं। तो अगर आप 2022 के लिए प्रिपेयर करें तो सर जी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको जो है मैथ्स के बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है सर बड़े इजी वे में आपको समझने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है जी। बाकी देखें सर हमारा एक लाइव बैच स्टार्ट होने जा रहा है दिसंबर से, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप व्हाट्सएप में दिए गए, मतलब डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं फिर बिना किसी देरी के। तो पहली प्रॉपर्टी देखते हैं सर क्या कहती है पहली प्रॉपर्टी, और उसको जो है फिर हम लोग समझेंगे भी। कहता है पहली प्रॉपर्टी देखें इफ, और नोट्स ना आप साथ के साथ बनाते चलें। वैसे तो पीडीएफ टाइम टू टाइम शेयर होती रहती है इंस्टाग्राम, टेलीग्राम जो चैनल है उसके ऊपर, उसका भी सर लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, बट मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप साथ के साथ बनाते चले। कहता है bounded function f is integrable, bounded function f is integrable, very good, in closed interval a comma b, ठीक है जी। Then कहता है then it is, then it is, it is also integrable, also integrable in AC closed interval A से C and CB, where C is a point, where C is a point, C is a point, C is a point of closed interval AB, point of closed interval A comma B, ठीक है जी। Converse is also true, converse is also true, is also true. तो समझ लेते हैं सर ये जो प्रॉपर्टी है पहली, ये प्रॉपर्टी क्या कहती है, और उसके बाद जो है इसका हम लोग वो करते हैं विश्लेषण, मतलब क्या इसका डाइसेक्शन करेंगे नहीं। तो कहता है अगर अपने पास सर कोई फंक्शन है और वो ए से बी में integrable है, ठीक है जी, तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं ए से c f x d x plus c से b F x d x provided that, ये कंडीशन है ना कि ए जो सी है सर अपना वो ए और बी के बीच में कहीं होगा, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखें सर, ये जो है क्या कहती है प्रॉपर्टी, आप इस इंटीग्रल को इस तरीके से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर कोई इंटीग्रल है वो ऐसा है, ऐसा कैसा, ऐसा, तो इसको आप जो है वो ऐसा भी लिख सकते हो। ये बेसिकली आप लोगों ने छोटी क्लासेस में पढ़ी होगी डेफिनेट इंटीग्रल जो है उनकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर, कि आप लिमिट्स को जो है वो तोड़कर इस तरीके से लिख ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड देखें सर जी, प्रॉपर्टी देखते हैं। अच्छा सर होता क्या है, बहुत बारी ऐसा होता है कि यहाँ पे हम समझ लेते हैं बट उसके बाद भी क्या है आप लोगों के डाउट्स रह जाते हैं थोड़े बहुत। मतलब वैसे तो कोशिश ये रहती है मेरी कि इस वे में समझाया जाए कि आपको डाउट्स आए ना, बट उसके बाद भी सर आ ही जाते हैं, आप समझ सकते हो। तो उसके लिए हम लोगों ने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है और उसका लिंक भी जो है वो डिस्क्रिप्शन में गिवन है। उसमें सर आप ही के जैसे और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो यूपीएससी को लेकर सीरियस हैं, तो आप जाकर उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ से आपके डाउट्स जो हैं वो सर बड़े आराम से क्लियर हो जाएंगे। और देखें सर, ये मैं बार-बार ही बोलता हूँ, एक बार फिर रिपीट करूँगा, अगर किसी भी स्टूडेंट को मेरे से बात करनी है या कोई कंफ्यूजन हो रहा है उसको लेकर थोड़ा कुछ डिस्कस करना है, तो आप व्हाट्सएप पर एक मैसेज जो है वो छोड़ दें, आपको सर रात नौ बजे के बाद कॉल बैक आ जाएगा पॉजिटिवली जो है। तो प्रॉपर्टी देखते हैं सर, ये तो खैर बातें होती रहेंगी। आ जाओ जी, क्या कहता है, तो कहता है then f plus minus g are also bounded, are also bounded, very good. Sir ये प्रॉपर्टीज़ ना लिखते चले, आपके मन में आ रहा होगा कि भैया इनको लिखने की ज़रूरत ही क्या है, नहीं हम सीधा डाउनलोड भी तो कर ही सकते हैं नोट्स को। वो बात बिल्कुल सही है आपकी और लाजमी भी है कि भाई डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट बायोलॉजी ऐसा कहती है कि जब आप लिखते हैं ना, जब आप लिखते हैं तो सर आपके ब्रेन में जो मेमोरी सेल्स हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। तो जब आप किसी चीज़ को लिखते हो ना, तो लिखने से क्या होता है, आपके ब्रेन में उसके न्यूरल पैटर्न्स बनने लग जाते हैं, न्यूरल पैटर्न्स। तो चीज़ जो है आपको ज़्यादा टाइम तक फिर जो है वो याद रहेगी और तकलीफ़ कम होगी। तो बेटर ये है कि ऐसे बस रीड करने से अच्छा आप इनको साथ के साथ लिखते चले। कहता है जी इस बारी अपने पास दो फंक्शन है, एफ है एक और एक जी है, और दूसरे दोनों ही फंक्शन ऐसे हैं कि जो बाउंडेड भी हैं और इंटीग्रल भी हैं, किसके अंदर, closed interval a comma b के अंदर। तो कहता है अगर ऐसा है तो एफ प्लस माइनस जी जो है ना वो भी सर क्या होगा आपका, बाउंडेड होगा और इंटीग्रेबल भी होगा। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ए से बी, वेरी गुड, F plus minus g d x, it can be written as a से b f x d x मान लेते हैं सर जी, एफ एक्स का फंक्शन है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सर मानने में तो ऐसा, प्लस माइनस ए से b g x d x, तो ऐसा आप लिख सकते हो। मतलब ये कहना चाह रहा है अगर ये है तो ये भी होगा और ये है तो ये भी होगा। बात समझ आई सर? इसको नोट कर लें, स्क्रीनशॉट नहीं लेना है सर, स्क्रीनशॉट लेंगे माता रानी पाप लगाएगी, ठीक है जी। अगली देखें प्रॉपर्टी, थर्ड प्रॉपर्टी क्या कहती है। ये वीडियो जो है ना काइंड ऑफ थोड़ी सी बोरिंग हो सकती है क्योंकि इसमें प्रॉपर्टीज डिस्कस ज़्यादा करनी है और न्यूमेरिकल जो है वो लास्ट के पार्ट में आपको देखने को मिलेंगे। बट सर यकीन माने प्रॉपर्टी लिखना और साथ साथ पढ़ना वर्थ है। आपको जो है वो चीज़ें याद नहीं करनी पड़ेंगी, बाय डिफ़ॉल्ट याद हो जाएंगी, है ना। तो फ़र्क है जी दोनों बातों में। आप देखें क्या कहता है कि if f and g are two functions, are two functions. और देखें जी अभी हम लोगों ने एक पॉल जो है वो, अ, कंडक्ट किया था कि क्लासेस जो है वो किस, अ, मतलब कितने ड्यूरेशंस की होनी चाहिए, ये जो यूट्यूब पर आ रही है क्लासेस हमारी। तो ज़्यादातर बच्चों का कहना है जी एक घंटे के अराउंड होनी चाहिए, वो बात सही भी है। बट अभी क्या है सर, थोड़ा सा जो है ना अपना सिलेबस पीछे चल रहा है, थोड़ा सा पीछे चल रहा है और भारी भारी भरकम सब्जेक्ट जो है अपने बचे हुए हैं, लाइक फिजिक्स वाले जो हैं सर वो थोड़ा सा जो है वो टाइम ज़्यादा खाते हैं। तो अभी ये डिसाइड किया है कुछ टाइम के लिए जो ड्यूरेशन है, खैर अभी तो ये पता नहीं कितने टाइम की बनेगी वीडियो मेरे को, लेकिन आगे से कोशिश है सर दो घंटे के आसपास जो है वो ड्यूरेशन को रखेंगे ताकि जो है वो सिलेबस थोड़ा सा हम जल्दी कवर कर सकें। बाकी सर आप स्पीड को लेकर टेंशन ना लें, मतलब ऐसा नहीं है कि दो घंटे की होगी तो मैं भागूंगा सिलेबस को लेकर, नहीं, हम जैसे करते आए हैं बिल्कुल आराम से ऐसे ही करेंगे। तो क्वेश्चन देखो जी प्रॉपर्टी क्या कहती है। इस प्रॉपर्टी में ना एक बहुत अच्छी बात भी छुपी हुई है, मैं आपको समझाता है। तो यहाँ पे जो है कहता है जी देखो कि आपके पास दो फंक्शन थे, दोनों ही बाउंडेड थे और दोनों ही इंटीग्रेबल थे। अब आप कहोगे जी इसमें नई बात क्या है? इसमें नई बात कोई नहीं है इस प्रॉपर्टी में, लेकिन इस प्रॉपर्टी के बाद जो बताऊंगा सर वो नई बात है। तो प्रॉपर्टी कहती है अगर दोनों आपके बाउंडेड और इंटीग्रेबल हैं तो भगवान की दया से इनका जो प्रोडक्ट है, इनका जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट क्या रहेगा सर, एफ जी, ये भी अपना क्या रहेगा, इंटीग्रेबल भी रहेगा और बाउंडेड भी रहेगा। अब देखो ये कोई जो है ना वो कमाल की बात नहीं थी, कमाल की बात अब है। ऐसा हो सकता है, ध्यान से सुनिएगा सर, ये आप लोगों के लिए एक टास्क भी है, थोड़ा सा आप भी क्या है गूगल करा करो तो थोड़ा सा मजा आएगा, नहीं ब्रेनस्टॉर्मिंग करोगे ना तो अच्छा लगता है। ऐसा भी हो सकता है कि f जो है सर वो आपका बाउंडेड ना हो और इंटीग्रेबल ना हो। ऐसा हो सकता है g आपका बाउंडेड ना हो और इंटीग्रेबल भी ना हो। इसके बावजूद, ध्यान से सुनना, इसके बावजूद ऐसा पॉसिबल है कि इनका जो ये प्रोडक्ट है ये इंटीग्रेबल हो। क्या बात समझ आई कि ऐसा भी संभव है कि f और g जो है वो ना तो बाउंडेड हो ना ही इंटीग्रेबल हो, लेकिन ऐसा भी संभव है, मतलब इनके इंटीग्रेबल ना होते हुए भी इनका जो प्रोडक्ट है सर जी वो इंटीग्रेबल हो सकता है। अब इसका ना पहले आप लोगों को मिलेगा भाई ये काम जो है, आप लोगों ने क्या करना है, गूगल करना है ऐसा फंक्शन, मतलब ऐसे दो फंक्शन करने हैं कि जो इंटीग्रेबल तो नहीं है लेकिन जिनका प्रोडक्ट इंटीग्रेबल है। ये करना ज़रा गूगल और मेरे को सर जी व्हाट्सएप पे सेंड करना, मैं देखता हूँ कितने लोग जो हैं वो ईमानदारी से काम करते हैं। बाकी जो है सर करोगे ना तो आपको ही फ़ायदा मिलेगा, थोड़ा सा आप सोचने पे मजबूर हो ही जाओगे कि यार ऐसा भी हो सकता है। खैर आगे देखते हैं जी फोर्थ प्रॉपर्टी, वही दोनों बाउंडेड हैं, दोनों इंटीग्रेबल हैं, ये आप मान के चलो एफ और जी are two functions both bounded and integrable in closed interval a comma b. And अब आगे से इसके बाद से लिख रहा हूं यहां पर मैं, and there exist, there exist, very good, a number, a number t greater than 0 such that, such that mod of gx is greater than t for all values of x that belongs to closed interval a comma b, then f divided by g is bounded and integrable. Then f divided by g is bounded, अगर ऐसा है तो सर इनका जो एक तरीके से डिवीजन है ये भी आपका बाउंडेड रहेगा एंड इंटीग्रेबल, इंटीग्रेबल इन बोलो जी close interval a comma b. ठीक है जी, तो सिंपल सी प्रॉपर्टी है ये, चार प्रॉपर्टी हो गई हैं। सर प्रॉपर्टी आज जो है ना बहुत ज़बरदस्त है और कईयों में जो है वो बहुत ज़बरदस्त बातें छुपी हुई हैं। मतलब कुछ प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं जो हमें सोचने पर क्या कर देती हैं सर, मजबूर कर देती हैं, और वही प्रॉपर्टी जो है वो बहुत बढ़िया लगती है, नहीं कि चीज़ आपको सोचने पे मजबूर कर दे।
खैर तो अगला देखते हैं सर जी प्रॉपर्टी क्या कहता है। और फिर ये अगला जो प्रॉपर्टी है ना, ये भी सर कुछ ऐसा ही है जो आपको सोचने पे क्या कर दे, मजबूर कर देगा। देखो एक एग्जाम्पल भी दूंगा इसका तो मैं, लेकिन सर जी ये जो तीसरी प्रॉपर्टी है ना, इसका तो आप ही ने करना है, गूगल नहीं। फिफ्थ प्रॉपर्टी का मैं एग्जाम्पल आपको समझाता हूँ। कहता है if f is bounded and integrable in a comma b, तो if f is bounded, bounded and integrable. बाकी सर देखें, अगर आपको मेरी वीडियोस से समझ आता है, मतलब कुछ लोग कमेंट करके मेरे को बताते हैं, बहुत अच्छा लगता है, वाकई में आप लोगों को समझ आता है, तो चैनल को सर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सके, मतलब शेयर करें ताकि सर आप और हम दोनों एक साथ ग्रो कर सके ना। और बहुत जल्दी देखो आप लोगों के लिए बुकलेट्स आ रही हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो वो टेलीग्राम का जो चैनल है उसी पर मिलेंगी, आप उसको फिर ज्वाइन कर ही लें। सर फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं है उसके लिए। F is also bounded and integrable and integrable integrable in closed interval a comma b, in closed interval a comma b and एक इनइक्वालिटी है जो यहाँ पर होल्ड करती है, तो देख लेते हैं सर जी इनइक्वालिटी क्या है। इनइक्वालिटी है ये, कहता है modulus of integral of a से b f x d x will be less than और इक्वल्स टू इंटीग्रल ए से b mod of f x d x. ये सर जी इनइक्वालिटी है। अच्छा, इसका कन्वर्स ट्रू नहीं है, इसका जो है वो कन्वर्स इज नॉट ट्रू। यही सर सवाल है हमारा, ऐसा का है भैया? कंडीशन क्या लगा दी यहाँ पर, converse is not true, converse is not true. मतलब प्रॉपर्टी क्या कहती है उसको समझते हैं, फिर सर इसके कन्वर्स को भी हम लोग जो है वो समझेंगे। कहता है एफ बाउंडेड है और इंटीग्रेबल भी है, ठीक ही है। तो अगर ऐसा है ना तो मॉड ऑफ एफ जो है वो भी बाउंडेड होगा और इंटीग्रेबल होगा किसके अंदर, बोलो भैया, closed interval a comma b में। बट सर ऐसा भी देखा गया है कि आपका ये मतलब कन्वर्स का मतलब क्या है समझ रहे हो आप लोग, कि अगर आपका मॉड एफ इंटीग्रेबल है तो आप मॉड एफ को देखते हुए ये बात नहीं बोल सकते सर कि आपका एफ भी इंटीग्रेबल होगा। क्या बात समझ आई कि अगर आपका मॉड एफ इंटीग्रेबल है, ठीक है जी, लेकिन मॉड एफ अगर इंटीग्रेबल है तो आप ये बात नहीं बोल सकते श्योर शॉट कि आपका एफ जो है वो भी इंटीग्रेबल होगा, इसीलिए बोलते हैं कन्वर्स इज नॉट ट्रू। एक इसका एग्जाम्पल देख ले, क्या क्या कहते हो। चलो जी बहुत बढ़िया। तो let f x is equals to one when x is rational, when x is rational और minus one when x is irrational, ठीक है जी। तो इसको देखते हैं सर क्या ये इंटीग्रेबल है, ये जज कर लेते हैं हम लोग, और अपना जो वो है ना मतलब इंटरवल वो ले लेते हैं सर ए कोमा बी के अंदर। किसके अंदर ले लेते हैं, closed interval a comma b में। इसको जज करते हैं पहले, और फिर इसके बाद जो इसका आएगा ना वो क्या चीज़, mod of f x, mod of f x को भी जो है फिर हम लोग जज करेंगे क्या वो इंटीग्रेबल है, तो उससे आपको जो है ना वो चीज़ें क्लियर होंगी। तो देखो ये मैं हटा देता हूँ, है ना, इसको ज़रा हम लोग जज कर लेते हैं पहले, फिर आगे बात करेंगे आपसे। तो देखते हैं सर जी क्या जो है इसका नतीजा निकलता है। बाकी जो है अब देखो x is rational, ये हट गया थोड़ा सा, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एक पार्टीशन कंसीडर कर लेते हैं, P, let P is equals to x naught, x one, x two, x r minus one, x r से लेकर एक्स एन, ठीक है जी। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे सर, हम लोग करेंगे यहाँ पर जो है इसका सेगमेंट कंसिडर करेंगे, एक आर एच सेगमेंट। तो let R H segment, very good, R H segment क्या कंसिडर करेंगे sir, x r minus one से एक्स आर, ऐसा ही करेंगे, क्या कहते हो। अब इसकी जो लेंथ है वो कितनी अज्यूम कर लें sir ji, delta length of R H segment, length of R H segment is equals to delta R, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम लोग क्या निकालेंगे, सबसे पहले जो है अपर डार्बॉक्स सम निकाले क्या, तो अपर डार्बॉक्स सम किसके इक्वल आएगा sir, summation of R one से लेकर N, very good, supremum of that function in R H segment and length of that segment, यही आएगा सर जी। आप देखें सर किसी भी इसके अंदर आपके जो है बहुत सारे रैशनल इरेशनल जो है वो रहेंगे ही नंबर नहीं, तो सुप्रीमम क्या आएगा इसके अंदर आपका वन आएगा क्या, वेरी गुड। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, वन देखो बाहर आ ही जाएगा, तो ये हो जाएगा आर वन से N summation of delta R. Sir ji ये सबमिशन क्या होता है, बी माइनस ए, यही होता है सर जी। तो यहाँ पे आ गया अपना ये अपर डार्बॉक्स सम। अब अपना जो वो होता है क्या, upper integral ये क्या होता है सर जी, ये होता है अपना इन्फिमम। वेरी गुड, किसका इन्फिमम लेते हैं sir ji, upper Darboux sum where P is a partition. बहुत बढ़िया। तो आप देखें सर जी इसमें इन्फिमम अगर लोगे भी तो क्या ही आएगा, बी माइनस ए ही आएगा। तो upper integral आपका किसके इक्वल है, बी माइनस ए के। अब जैसे इसका अपर डार्बॉक्स सम निकाला है ऐसे ही हम लोग क्या निकालेंगे, लोअर डार्बॉक्स सम। तो ये कितना आएगा देखो, आर वन से एन छोटू एम आर डेल्टा आर। तो सर इन्फिमम क्या आएगा, माइनस वन, वेरी गुड। तो ये हो जाएगा minus summation of R one से एन डेल्टा आर, ये कितना आएगा सर जी, ए माइनस बी हो जाएगा, नहीं माइनस साइन है भाई आगे, साइन क्या कर देंगे आप लोग, चेंज। तो आप देखें सर lower integral किसके इक्वल होता है अपना, आप कहेंगे जी ये होता है supremum, very good, of lower Darboux sum where P is a partition. ऐसा ही करते हैं सर जी, तो इसमें यही आ जाएगा आंसर, क्या कहते हो, नहीं? तो आप देखें यहाँ पर जो आपका, अ, upper integral है और जो lower integral है क्या वो सर जी सेम है? आप कहेंगे जी नहीं है। सर जी जब ये सेम नहीं है तो इसका मतलब ये फंक्शन जो है वो इंटीग्रेबल नहीं है, ऐसा ही हुआ ना। लेकिन वहीं अगर हम बात करें सर मॉड ऑफ एफ की, तो मॉड ऑफ एफ को डिफाइन करेंगे तो क्या आएगा, वो वन और वन यही आएगा। तो ये तो सर कांस्टेंट फंक्शन हो गया नहीं। और हम ये बात अच्छी तरीके से जानते हैं कि कांस्टेंट फंक्शन सर जी क्या होता है, इंटीग्रेबल। देखो हमने शायद से लास्ट क्लास में ही करा था ये के जो है वो इंटीग्रेबल होता है, तो कोई भी कांस्टेंट फंक्शन जो है वो इंटीग्रेबल है। तो यहाँ पर क्या बात समझ आई, यहाँ पर इस प्रॉपर्टी से ये समझ आया कि ऐसा हो सकता है कि आपका मॉड ऑफ एफ इंटीग्रेबल हो, लेकिन ऐसा होते हुए भी ऐसा भी संभव है कि आपका जो एफ है वो इंटीग्रेबल ना ही हो। क्या कहते हो सर, बात समझ आई? इसका जो है स्क्रीनशॉट लें आप लोग, वेरी गुड। देखिए सर मेरे को कमेंट में बताएँ कि आपको जो है क्या ये चीज़ें समझ आ रही हैं। देखें सर नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम लोग देखते हैं, सिक्स्थ प्रॉपर्टी जो है अपने पास। तो सिक्स्थ प्रॉपर्टी को समझते हैं क्या कहती है और उसके बाद जो है हम लोग आगे चलेंगे अपना। सिक्स्थ कहती है जी, देखें ज़रा आप, बड़ी ही प्यारी प्रॉपर्टी है ये, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स। यहाँ देखें आप, इंसान के पास एक प्रॉपर्टी नहीं होती और ये इंटीग्रेबल फंक्शन जो है भैया प्रॉपर्टी पे प्रॉपर्टी लिए जा रहे हैं। खैर कहता है f is integrable, f is integrable, very good, in closed interval a comma b, then then f square is also integrable. ये तो सर जी समझ गए होंगे आप लोग, इसमें ऐसे कोई खास है नहीं। कह रहे हैं जी एफ अगर आपका इंटीग्रेबल है तो आपका एफ स्क्वायर भी जो है वो इंटीग्रेबल होगा। अब सर हम बात कर लेंगे, प्रॉपर्टीज तो छह ही थी, अब कुछ इनइक्वालिटीज हैं तो इनको प्रॉपर्टीज में ही लिख लो सर जी, ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है जी इफ इनइक्वालिटी देखते हैं, if f is bounded, if f is bounded in closed interval a comma b, in closed interval a comma b, ठीक है जी, एंड कैपिटल एम और ये छोटू एम, ये आप जानते हो सर जी इनके क्या मीनिंग्स हैं, जो नहीं जानते कोई बात नहीं सर जी, वो भी जान जाएँगे। Are the infimum, are the infimum and supremum of f, infimum and supremum of f, very good, supremum of f in closed interval a comma b, in closed interval a comma b, then. तो सर ये जो इनइक्वालिटी है ना, ये कोई नई बात नहीं बताई, ये आप लोग ऑलरेडी जानते हो। देखो मैं लिखता हूँ और आप कहोगे अरे भैया ये क्या बात हुई है, तो हम जानते ही थे। तो कहता है जी आपका जो है ये m b minus a will be less than equals to lower integral a से b f x d x less than equals to काहे जी upper integral f x d x. Sir जी ये ऑब्वियस है इनइक्वालिटी, मैं आपको समझाता भी हूँ थोड़ा सा, बी माइनस ए। तो आप ये देखो lower integral जो होता है वो क्या होता है, lower integral होता है इसका सुप्रीमम, नहीं होता है क्या? तो इसका सुप्रीमम जो है हो सकता है सर जी इससे छोटा हो या इसके इक्वल ही हो। ऐसे ही आप समझते हो upper integral क्या होता है, इसका इन्फीमम, ऐसा ही होता है। तो हो सकता है सर जी इसका जो इन्फीमम है, मतलब इन्फीमम तो यही है ना, तो हो सकता है ये जो वैल्यूज आएँगी ये इस इंटीग्रल से बड़ी हो या फिर उसके इक्वल हो। ऐसे ये थोड़ा सा गलत निकल गया यहाँ पर भी। तो lower integral क्या होता है, यहाँ पर lower integral होता है इनका इन्फी सुप्रीमम। तो सुप्रीमम तो इनमें सबसे बड़ा होगा ना। अब हो सकता है अगर कांस्टेंट है तो इक्वल होगा, वरना जो आपके लोअर डार्बॉक सम है जाहिर सी बात है सर जी वो या तो इसके इक्वल होंगे या इससे छोटे होंगे, ऐसा ही तो है। इस बार ये आप लोग समझ गए होंगे क्या ही कहना चाह रहा हूँ मैं। इसके बाद सर जी देखें, इसमें जो है एक और है अपने पास इनइक्वालिटी, ये पूरे इंटीग्रल के ऊपर है। कहता है भाई एफ बाउंडेड है और इंटीग्रेबल है ए कॉमा बी में, छोटू एम कैपिटल एम वही सुप्रीमम है और वही इन्फीमम है। तो इनइक्वालिटी ये कहती है, मैं लिखता हूँ सर जी, उसके बाद जरा हम लोग इसको समझते हैं।
तो इनइक्वालिटी ये कहती है, देखो जी, इनइक्वालिटी कहती है m very good b minus a is less than equals to integral a से b f x d x very good is less than equals to supremum b minus a. ये जब है, जब b a से बड़ा या a के इक्वल है। इसी में सर एक और वेरिएंट है ये वाला, इनइक्वालिटी के साइन चेंज a से b f x d x, ठीक है जी, capital M B minus A, ये कब होगा, when a is greater than और इक्वल्स टू बी। इसके बाद है सर अपने पास फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम। तो देखते हैं integration के अंदर first mean value theorem, first mean value theorem. और आज जो है सर जी ये अपना जो चैप्टर है ना, कौन सा चैप्टर, Riemann integrals, ये हो जाएगा सर जी समाप्त। फिर हम ये देखेंगे आने वाली क्लासेस में कि सबसे पहले जो काम है, मतलब अरिथमेटिक जो ट्रीटमेंट है integration का, सर वो किसने दिया था, वो Riemann भैया ने दिया था। इसके बाद एक और साइंटिस्ट जो है उन्होंने इनको ज्वाइन करा और फिर मॉडिफिकेशन करी गई थोड़ा सा, जिसको हम बोलते हैं Riemann शिटलिट्ज़ integral. तो वो देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, और फिर ये भी समझेंगे that Riemann integral is a special case of that integral. Basically scientist का नाम है वो। तो स्टार्टिंग जो है वो Riemann ने करी थी, मतलब Riemann तो खैर नहीं बोलना चाहिए, Riemann सर ने करी थी, और उसके बाद दूसरे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने इनको ज्वाइन करा। तो कहता है then there exist, then there exist a number mu. Sir theorem बहुत सही है ये, देखो बहुत सही चीज़ कहता है, number mu, mu, uh, laying between the bounds of f, laying between, ये बिटवीन लिखा है सर जी, आप लोग समझते होगे, the bounds of f, the bounds of f, very good, such that bounds of f such that. तो कंडीशन मैं ऊपर लिखता हूँ आराम से, जो है आप लोग इसका क्या करें सर, तब तक स्क्रीनशॉट ले लें। इसका क्या है मीन वैल्यू थ्योरम का सर प्रूफ भी जो है हम लोगों ने देखना है। तो प्रूफ इसका कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा है नहीं, छोटा सा प्रूफ है बेचारी का, तो देख ही लेंगे, देखो उसको, है ना। तो यहाँ पर देखें जी, कहता है कि अगर ऐसा है तो आप ना इसको ऐसे लिख सकते हो, ए से b f x d x is mu times b minus a.
ये कहती है फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम। क्या कहती है कि आप लोग जो है सर इसको कैसे लिख सकते हैं, थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो गया है, बिटवीन द बाउंड्स है ना, हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं दैट इंटीग्रल ऑफ ए से b f x d x किसके इक्वल होगा, mu times b minus a. और सर जी म्यू जो है वो कहाँ से कहाँ लाई करेगा, ये इन्फिमम से लेकर सुप्रीमम किसका सर जी, एफ का, नहीं वो देखो कह ही रहा है कि आपका जो म्यू है वो कहाँ लाई करता है, between the bounds of F. तो इसका जो है सर प्रूफ देख लेते हैं। तो देखते हैं जी फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम का प्रूफ। तो कहता है जी लेट छोटू एम, छोटू एम को क्या मान लेते हैं सर जी हम लोग, इन्फिमम, इन्फिमम ऑफ एफ, और कैपिटल एम को क्या मान लेंगे सर, सुप्रीमम ऑफ एफ, और म्यू जो है वो इनके बीच में कहीं है, ऐसा ही तो कह रहा है ना ये, म्यू जो है वो इनके कहीं बीच में है। तो यहीं से हम लोग देखो स्टार्ट करते हैं, हम लोग लिखेंगे, अ, infimum is less than equals to mu is less than equals to supremum. Inequality में बी माइनस ए से मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता है क्या, बताइएगा, m b minus a less than equals to mu b minus a less than equals to, very good, capital M b minus a. Sir जी जब इतना लिख ही लिया है तो आप ये देखें, हम लोगों ने अभी एक इनइक्वालिटी देखी है। इनइक्वालिटी क्या कहती है, इनइक्वालिटी कहती है that m b minus a is less than equals to a से b f x d x, very good, capital M b minus a. ऐसी देखिए सर जी इनइक्वालिटी अभी, तो इन दोनों इनइक्वालिटी के बिहाफ पर हम लोग कह सकते हैं, इन दोनों इनइक्वालिटीज के बिहाफ पर हम लोग ये कह सकते हैं क्या, दैट ए से b f x d x is nothing but mu times b minus a. आप देखो जरा कंपेयर करवाओ सर जी दोनों को, क्या कहते हो। इसकी ना एक दूसरी वर्डिंग भी है, तो दूसरी वर्डिंग जो है वो भी हम लोग साथ के साथ नोट कर लेते हैं, ताकि सर जी कभी किसी बुक को आप पढ़ो ना, वैसे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी नहीं किताब को, अ, मतलब पढ़ने की डिटेल में, बट फिर भी अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है और आप किताब पढ़ रहे हो तो क्या होता है, किताब में सर डिफरेंट डिफरेंट बुक्स आती हैं, आप समझते हो, डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट वर्डिंग्स यूज़ करी होती हैं। तो कई बुक में जो है सर ये भी लिखा होता है, in other words we can also say that, we can also say that, also say that, ये लिखते चलना साथ के साथ, if f is continuous, If f is continuous, very good, in closed interval a comma b, बहुत बढ़िया, then there exists a number c, then there exists a number c, a number c laying between a and b, between a and b such that, such that, तो कहता है जी इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं a से b, very good, fx dx is nothing but f of c b minus a। ठीक है जी, ये बेसिकली सर जी म्यू को जो है वो इस तरीके से लिख दिया है। आप ये समझ सकते हैं एफ ऑफ सी की वैल्यू कहाँ से कहाँ के बीच देखने को मिलेगी, इसके इन्फिमम और सुप्रीमम के बीच में, ऐसा ही तो है। तो बहुत बढ़िया। इसके बाद देखो अगला जो पॉइंट है वो लिखते हैं हम लोग। अब ये क्या है सर जी, फिर कुछ, अ, इनइक्वालिटीज ही हैं तो इनको नोट कर लेते हैं। इनइक्वालिटी नंबर 4, ये थर्ड जो है वो अपनी क्या थी, फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम थी। अब इनइक्वालिटी नंबर 4 देखो क्या कहती है, ये कहता है इफ एफ इज बाउंडेड, कहता है जी इफ एफ इज बाउंडेड, ये जो है ना इनइक्वालिटीज ये आपके क्या है सर क्वेश्चंस में यूज हो जाती हैं। तो अभी हम लोग क्वेश्चन भी देखेंगे जो यूपीएससी में आया हुआ है यहाँ से इनइक्वालिटीज के ऊपर ही, तो आप समझ पाओगे किस तरीके से इन, इन इनइक्वालिटीज को यूज किया जा रहा है। ठीक है जी, integrable in closed interval a comma b, very good, and k is a number, and k is a number such that, आ जाएगा यहाँ पर सच तो आ ही जाएगा, such that, very good, such that x belongs to close interval a comma b, mod of f of x is less than or equals to k, then condition sir ध्यान रखिएगा, कंडीशन क्या कह रहा है कि अगर आप एफ एक्स का मॉड लें, अगर आप एफ एक्स का मॉड लें तो वो k या k से क्या आना चाहिए सर, छोटा। उस स्थिति में ये कंडीशन जो है वो मतलब ये इनइक्वालिटी होल्ड करेगी, mod of integration of f x d x, ठीक है जी, ये छोटा या इक्वल देखने को मिलेगा k times mod of b minus a. ये सर जी इनइक्वालिटी क्या है, ध्यान होनी चाहिए, मतलब ये रैंडम जो है कहीं भी क्वेश्चन में चिपक जाती है और फिर अगर उस टाइम पे सर ध्यान ना आए तो बड़ी तकलीफ होती है हमें। नहीं, आप समझ सकते होंगे कभी जब आप क्वेश्चन करने बैठते हैं तो बहुत बारी ऐसा होता है कि कोई कॉन्सेप्ट था और वो बहुत छोटा ही कॉन्सेप्ट था कहने को तो, लेकिन अभी भूल गए हो आप, तो सर वहाँ पर बड़ी तकलीफ देता है। खैर अगला देखो सर, इसके बाद अगली जो है इनइक्वालिटी देखते हैं हम लोग। तो मैं उम्मीद ऐसी कर रहा हूँ कि ये तो खैर क्या ही है समझने का, बट फिर भी आपको थोड़ा बहुत चीज़ें जो है वो क्लियर हो रही होंगी, है ना। ये नोट करनी है, बाकी जो चीज़ें समझने की हैं वो मैं साथ के साथ समझाता चल ही रहा हूँ आप लोगों को, तो ऐसे कोई आप लोगों को दिक्कत आएगी नहीं। इसके बाद देखो अपने पास जो है अगली इनइक्वालिटी है जी, इनइक्वालिटी नंबर पाँच। ये कहती है if f is bounded, if f is bounded, very good, and integrable in a comma b, and integrable, बहुत बढ़िया, in closed interval a comma b, and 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 चिपका रखा है, f x is greater than और equals to zero for all values of x that belongs to close interval a comma b, then. तो कंडीशन है जी, कहता है कंडीशन क्या कहता है, मैं उसको लिखता है सर जी अलग मार्कर से तो थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। कहता है आपका ये जो इंटीग्रल है ए से बी, सर ये वाली इनइक्वालिटी आप कहोगे ये तो ऑब्वियस सी बात बोल दी, ये ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो होगा if b is greater than और इक्वल्स टू ए, और लेस देन और इक्वल्स टू जीरो होगा if a is greater than equals to b. आप कहेंगे सर ये तो क्या ही बात कर दी, नहीं ये तो हमें पहले से ही पता थी, कोई बात नहीं सर लिख ले। अगली देखें जी सिक्स्थ इन इनइक्वालिटी क्या कहती है, कहता है इफ एफ एंड जी, अब दो फंक्शन आ गए हैं मार्केट में, if f and g are bounded, very good, are bounded and integrable, and integrable, बहुत बढ़िया, इंटीग्रेबल, देन, तो यहाँ पे क्या है सर जी दो कंडीशन है तो देख लेते हैं। वो कहता है कि मान लो सर जी आपका जो एफ है वो ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जी है, ये इम्प्लाइज ये कर रहा है कि आपका जो इंटीग्रल है ए से b f x d x will be greater than और इक्वल्स टू होगा किसके, इंटीग्रल ऑफ ए से b g x d x. ये कब होगा सर, जब b is greater than और इक्वल्स टू ए। और यही चीज सर जी उल्टी हो जाएगी, f x d x will be less than और इक्वल्स टू ए से b g x d x. Very good. ये कब होगा, जब आपका सर ए बड़ा हो किससे, बी से। ऐसा अगर आप करोगे तो सर इनइक्वालिटी का क्या ही हो जाएगा, साइन चेंज। Very good. आगे देखें जी क्या कहता है, कहता है जी अगला जो है वो कुछ, अ, बातें हैं सर जो जाननी ज़रूरी हैं, तो ये भी देख लेते हैं। कहते ही है जी बात अपनी, the integral, the integral function, the integral function of an integrable, of an integrable function, function is continuous. ये क्या है, वैसे यूज नहीं होती, बट सर ये बता रहा हूँ ना मैं, कभी-कभी अड़ी में फंस जाती है। कहता है जी इस प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, आपने किसी फंक्शन को सर इंटीग्रेट किया, लेट से फाइव एक्स को इंटीग्रेट किया और ये आ गया जी एक्स, ठीक है। तो प्रॉपर्टी कह रही है integral function of an integrable function is continuous, मतलब ये इंटीग्रेबल फंक्शन था, इसका इंटीग्रल क्या आएगा जी एक्स, तो ये जी एक्स क्या होगा इसके अकॉर्डिंग कॉन्टिन्यूअस। क्या होगा सर बोलो, अगर फाइव एक्स अपना इंटीग्रेबल है और फाइव एक्स का इंटीग्रल जी एक्स है, इट मीन्स जी एक्स क्या होने वाला है सर जी, कॉन्टिन्यूअस। अगला देखें सर जी पॉइंट जो है वो एट, द इंटीग्रल फंक्शन। बस सर जी थोड़ी सी पेशेंस रखें आप लोग इस लेक्चर के अंदर, मुझे मालूम है ये प्रॉपर्टीज ऐसे लिखना और समझना काइंड ऑफ बोरिंग होता है, बट सर जी देखो थोड़ा सा पेशेंस रखें, वर्थ है, है ना, नहीं वर्थ होता तो मैं लिखवाता ही नहीं। द इंटीग्रल फंक्शन फाई, क्योंकि अभी हम जब क्वेश्चंस करेंगे ना तो उसमें यूज होंगी सर ये इनइक्वालिटीज और ये प्रॉपर्टीज जो हम लिख रहे हैं। The integral function phi of a continuous function f is continuous, continuous function f is continuous and continuous function f, the integral function phi of a continuous function f is continuous and ये कहता है जी phi dash is equals to f. तो प्रॉपर्टी क्या कह रही है कि आपका जो इंटीग्रल फंक्शन f है आ, किसी कॉन्टिन्यूस फंक्शन f का, वो क्या होगा, कॉन्टिन्यूस, और अगर आप इसका डेरिवेटिव लेंगे तो सर जी f आ ही जाएगा। ये ऑब्वियस ही बात है सर, आपने f को इंटीग्रल करा और f का integration फाई आया, तो फाई का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, f। इसका ज़रा आप लोग क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट जो है सर वो ले लें। इसके बाद देखो हम लोग बात करते हैं फंडामेंटल थ्योरम ऑफ इंटीग्रल और सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम की तरफ चलेंगे, फिर करेंगे सर जी इनके ऊपर न्यूमेरिकल्स। तो सर देखिए अब हम लोग बात कर लेते हैं fundamental theorem of integral calculus. बस सर थोड़ा सा पेशेंस और रखें, फिर हम लोग जो है न्यूमेरिकल पार्ट पर आ रहे हैं। और टेंशन ना लें सर, आज इस चैप्टर को जो है हम ख़त्म करके ही दम लेंगे। बस आपका साथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सर, आप सपोर्ट बनाए रखेंगे तो सिलेबस भी बड़े आराम से पूरा होगा और चीज़ें भी बढ़िया समझ आएंगी। तो टॉपिक है जी fundamental theorem of integral calculus. Fundamental theorem of integral calculus, very good. ये सर आप क्लास बारहवीं से पढ़ते आ रहे होगे इंटीग्रल कैलकुलस की फंडामेंटल थ्योरम। सर पढ़ी है तो कमेंट में बताना मेरे को, है ना। तो कहता है if f is bounded, f is bounded, very good, integrable, bounded तो है ही देखें, साथ में इंटीग्रेबल भी है, and admits, and admits, admits of a primitive phi, of a primitive phi. Sir ये मैं समझाता है आपको ये क्या चीज़ है, primitive, primitive phi in a closed interval a comma b, then देखो हम ये कहते हैं अगर हम f का integration करें तो फाई आ रहा है, इट मीन्स f का प्रिमिटिव जो है सर वो फाई है। समझ आई बात क्या कह रहा हूँ सर जी मैं? अगर आप f का integration करो और integration करने पे सर जी आपका आंसर आ रहा है फाई, या मैं उल्टा समझो इसको, फाई का डेरिवेटिव कर रहा हूं तो f आ रहा है, it means phi is a primitive of f। तो कहता है सर अगर ऐसा है तो फिर ये वाली बात जो है ना ये बिल्कुल सही होगी। बात क्या कहता है, ए से b f x d x, very good, इसको लिख सकता है हम phi of b minus phi of a. ये है जी अपनी कौन सी theorem, fundamental theorem of integral calculus, और ये सभी ने बचपन में पढ़ी होगी। इसके बाद है sir ji second mean value theorem, सेकेंड मीन वैल्यू थ्योरम। और इसको ना बहुत से लोग जो हैं वो, अ, ऐसे भी बोलते हैं first mean value theorem generalise case, है ना। तो सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम बोल दो, या बहुत से लोग इसको क्या भी बोलते हैं, first mean value theorem generalised case, ठीक है जी। तो देखें जी ये क्या कहती है थ्योरम। ये थ्योरम बड़े काम की है सर क्वेश्चंस में। इनफैक्ट जो क्वेश्चन आया था यूपीएससी में 2008 में आया था एक, उसमें ये थ्योरम जो है वो इस्तेमाल होगी, वो हम लोग अभी डिस्कस भी करेंगे आपके साथ। तो कहता है इंटीग्रल ए से b f x d x and integral a से b phi x d x, दो इंटीग्रल है sir, f x d x, phi x d x, both exist, both exist and, and phi x, phi x keeps the same sign. Sir थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा शब्दों पे, keeps the same sign, very good, same sign, positive और negative throughout the interval of integration, throughout the interval of integration, interval of integration, very good. इसके बाद सर जी सारा खेल है, then there exist a mu, है ना, then there exist, then there exist a number mu, a number mu, very good, uh, laying between the bounds of f, laying between the bounds of f, very good, such that, sir जी, अ, यहाँ पर जो है ना, अ, शब्दों पर ध्यान देना है, क्योंकि सर ये शब्द ही जो है वो मसले कर देते हैं बाद में। तो कहता है फिर अगर ऐसा है, मैं थोड़ा सा इसको समझाता भी हूँ आप लोगों को, ये इंपॉर्टेंट है sir. F x phi x d x को लिखा जा सकता है म्यू ए से b phi x d x. अब देखो सर इसमें हमारे काम की बात क्या है। सबसे पहले काम की बात तो ये है कि ये वो फाई एक्स है जो अपने ए से बी इंटरवल में साइन को सेम रखे हुए है, मतलब पॉजिटिव है तो ए से बी में पूरा ही पॉजिटिव है, हमेशा ही पॉजिटिव आता है, या नेगेटिव है तो ए से बी में हमेशा ही नेगेटिव आता है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ए से बी के बीच में सर ये पहले तो कुछ टाइम तक पॉजिटिव हो फिर नेगेटिव हो जाए।
ऐसा होगा तो सर ये वाली थ्योरम हम लोग नहीं लगा सकते, और लगाओगे तो माता रानी पाप लगाएगी। देखो समझ रहे हो आप लोग बात को। तो ये थ्योरम सर काफी काम आती है अपने, कैसे काम आती है समझेंगे, पहले इसका प्रूफ देख लेते हैं। प्रूफ, प्रूफ है देखो छोटा सा ही प्रूफ है इसका भी सर, कोई ज्यादा लंबा चौड़ा प्रूफ नहीं है। बाकी थ्योरम बड़े काम की है ये, इससे देखो आपका इंटीग्रल थोड़ा सा आसान हो गया नहीं। कहता है जी let phi x is positive, ऐसा मान लेते हैं फाई एक्स जो है अपना वो पॉजिटिव है for all values of x that belongs to close interval a comma b, very good. If capital M and Chhotu m are the bounds of f या be the bounds of f, very good, bounds of f, we have, तो इसको जो है मैं ऊपर लिखता हूं सर, आप लोग क्या करें इसका, अ, स्क्रीनशॉट जो है सर जी वो ले लें। तो मैं लिखता हूं क्या कहता है देखो ये, ठीक, इसका जो प्रूफ है ना सर बड़ा ही छोटा सा है, बिल्कुल प्यारा सा नन्ना सा मुन्ना सा, कोई तकलीफ ही नहीं देता है नहीं। तो देखते हैं सर जी इसमें क्या कहता है ये। अगर ऐसा है तो हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि जो अपना एफ एक्स है वो सर इसके और इसके बीच में ही लाई करेगा, for all values of x that belongs to close interval a comma b. पूरी इनइक्वालिटी को हम लोग क्या करते हैं, फाई एक्स से multiply, phi x f x phi x m. अब देखें जी हम लोग ऐसा बोल सकते हैं ना कि m integral ए से बी, ये तो भाई कांस्टेंट है, तो phi x d x integral a से बी फाई एक्स के साथ में क्या भी है एफ एक्स डी एक्स, यहाँ पर कैपिटल एम कांस्टेंट है, ए से बी फाई एक्स, ऐसा ही है सर जी। ये कब होगा, अ, अभी देखो इनइक्वालिटी पड़ी है when b is greater than और इक्वल्स टू ए, ऐसा ही है सर जी। इसमें ये केस उल्टा भी हो ही सकता है, तो अगर ये उल्टा हो जाएगा तो इनइक्वालिटीज के साइन आप लोग क्या कर देंगे, चेंज। क्या करेंगे बोलो, चेंज करेंगे। तो ए से b phi x f x d x is greater than, very good, capital M A से b ओहो डी एक्स भैया आपका रह गए फाइव एक्स डी एक्स। ये कब होगा? When a is greater than और इक्वल्स टू बी। सर आप दोनों ही केसेस को देख लो, ये देखो ये कहाँ से कहाँ के बीच में है, यहाँ से यहाँ के बीच में। तो मैं सब बोल सकते हैं क्या इन दोनों इनइक्वालिटी के बिहाफ पर कि ये वाली बात ट्रू है? क्या कहते हो, बोल सकते हैं सर जी? आप इसको ना ध्यान से देखो, बिल्कुल ध्यान से, कि ये जो आपका है ये इसके और इसके बीच में है, और अगर ये भी सीन होता है तब भी ये इसके और इसके बीच में ही है। तो दोनों ही केसेस में कोई एक केस होगा, जाहिर सी बात है। तो दोनों में से अगर कोई एक केस भी होता है तो ये वाली बात सही है, क्या ही दिक्कत है? नहीं, इसका सर आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें। अब एक ना सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम का सर एक फॉर्म और है, तो वो भी देख लेते हैं, बस ये लास्ट है, उसके बाद हम लोग सर जी आपका और जो है वो पेशेंस का टेस्ट नहीं लेंगे, और फिर हम लोग क्या करेंगे, अपने, अ, जो क्वेश्चंस हैं ना उनकी तरफ चलेंगे। तो आप क्वेश्चंस देखेंगे तो सर जी आपको बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छा लगेगा कि हाँ हमसे क्वेश्चन हो पा रहे हैं। इसके बाद सर जी अपना सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम है, वो दूसरी है विस्टेरिसिस फॉर्म, हाँ वेयर, वेयरस्ट्रेस फॉर्म, वेयरस्ट्रेस फॉर्म, वो आप पढ़ लेना यार जो भी है ना। तो मैं इसको हटा देता हूँ और मैं लिखता हूँ, आप पढ़ लेना और मेरे को ही बता देना भैया क्या बोलते हैं। नाम थोड़ा अजीब सा लगता है मेरे को। ये अपने पास है second mean value theorem, second mean value theorem, मतलब कहीं पे लिखा हो ना कि टेस्ट करो सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम के लिए, तो आपको इसी थ्योरम के लिए टेस्ट करना है। वो जो अभी पहले पढ़ी है ना उसको हम बोलते हैं generalised first mean value theorem, ऐसा ज़्यादातर वो उस नाम से फेमस है। और ये फॉर्म है, ये, ये नाम जो है आप लोग मुझे बताइएगा इसको क्या बोलते हैं, नहीं ठीक है जी। तो ये क्या कहती है देखें जी, कहता है इफ एफ एक्स एंड, अच्छा मामला ही गड़बड़ है भैया, सीधा integration से ही बात कर रहे हैं तो if integral of f x and phi x and phi x both exist, both exist, both exist and phi is monotonic, and phi is monotonic, मतलब इंक्रीजिंग हो या डिक्रीजिंग हो चलेगा, बट होना मोनोटोनिक चाहिए। In closed interval a comma b, in closed interval a comma b, then there exist, then there exist एक नंबर है जी ये epsilon that belongs to close interval a comma b such that such that a से b f x phi x dx is equals to phi of a integral a से ये प्यारा सा number f x d x और फिर आएगा फाई ऑफ बी, फिर प्यारे से नंबर से b f x d x. ये कहती है जी ये थ्योरम जो है ना। प्रूफ नहीं देखना है सर जी, आप ज़रा क्वेश्चन देख लेते हैं सर, बहुत देर हो गई हमें स्टेटमेंट स्टेटमेंट खेलते, अब थोड़े से ज़रा अपने हाथों को गंदा कर लिया जाए, नहीं तो कहता है जी शो करें आप, मैं लिखता हूँ सर क्वेश्चन लेंदी है, अब क्या कर सकते हैं, आराम से लिखेंगे। शो दैट सेकंड एमवीटी लिख देता हूँ मैं शॉर्ट फॉर्म में, mean value theorem does not hold good, does not hold good in the interval, in the interval minus one से वन, माइनस वन से one for, for f x is equals to phi x is equals to x square. ठीक है जी, इसके बाद सर यही नहीं है और सुनते जाओ ज़रा, तो कहता है what about, what about, very good, the validity, the validity of the generalized, of the generalized first MVT in this case, in this case. तो कहता है जी आप पहले तो ये ज़रा प्रूफ कर दें सर जी, क्या कर दें प्रूफ कि जो अपना सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम है वो इनके लिए जो है वो होल्ड नहीं करती है ना। और कहता है जी आप क्या कहते हो कि first generalise mean value theorem क्या होल्ड करेगी। आप देखो सर ये जो एक्स स्क्वायर है क्या ये मोनोटॉनिक है माइनस वन से वन के बीच में? भाई इसके लिए तो यही कंडीशन है ना, मोनोटॉनिक होना चाहिए। देखो लिखा हुआ है फाई इज मोनोटॉनिक, नहीं तो आप सर चेक करें क्या फाई यहाँ पर मोनोटॉनिक है। एक्स स्क्वायर का ग्राफ कैसा बनता है सर, माइनस वन से वन के बीच अगर हम लोग बनाएँगे तो ऐसा ही जाएगा। तो ये मोनोटॉनिक तो कहीं से नहीं है, नहीं, पहले ये डिक्रीज हो रहा है फिर ये इंक्रीज हो रहा है। तो आंसर में क्या आएगा sir, since, since phi x is equals to x square is not monotonic in minus one से वन, ऐसा ही है sir ji. Hence second MVT does not hold good for, ठीक है जी, hence second MVT does not hold good, does not hold good. समझ गए सर जी ये तो बात आप कि ये सेकंड एमवीटी जो है वो क्यों नहीं होल्ड करती, क्योंकि एक्स स्क्वायर जो है मोनोटॉनिक नहीं है। अब फर्स्ट जनरलाइज्ड फर्स्ट एमवीटी की बात करें तो उसमें क्या होता है कि आपका जो फंक्शन है सर उसका साइन सेम होना चाहिए इंटरवल में, ऐसा ही था throughout the limits of integration. तो आप देखें माइनस वन से वन के बीच में सर ये कैसा साइन लेके रखेगा अपना, पॉजिटिव। तो एक बार को हम लोग जो है वो कोशिश कर सकते हैं कौन सी थ्योरम लगाने की, generalise first MVT. Generalise first MVT के अकॉर्डिंग, अ, माइनस वन से one f x phi x d x will be equals to mu, यही बात ए से बी एफ एक्स की फाई एक्स, क्या कहते हो सर जी, फाई एक्स डी एक्स, ऐसा ही कहता है। और म्यू जो है सर वो कहाँ से कहाँ आना चाहिए, between the bounds of the F. F के बाउंड्स क्या होंगे सर जी, आप देख लें ज़रा। इस इंटरवल में अगर हम बात करें एक्स स्क्वायर की माइनस वन से वन के बीच में, तो जीरो से वन आएगा बाउंड एफ का, क्या कहते हो, इस इंटरवल के अंदर जीरो से वन ऐसा ही आएगा ना अपना बाउंड जो है। तो यानी अगर हम इसको सॉल्व करें और म्यू का वैल्यू अगर अपना आ जाए, अ, किसके बीच में, जीरो से वन के बीच में, तो हम कहेंगे भैया फर्स्ट एमवीटी जो है वो इसके लिए होल्ड करती है, ठीक है जी। और अगर म्यू का वैल्यू जीरो से वन के बीच नहीं आता तो हम कहेंगे सर सेकंड तो गया भाड़ में, फर्स्ट भी नहीं करती होल्ड, ठीक है। तो इसको करें, देखो सॉल्व, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं इसको सॉल्व यहाँ पर। तो आ जाओ जी, integration करते हैं और देखते हैं क्या फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम जो है वो होल्ड करेगा इसके लिए। चलो जी बहुत बढ़िया। तो देखें सर यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, मैं इसको ऐसे लिख सकता है ना, टू टाइम्स जीरो से वन, वेरी गुड, एक्स का power four d x is equals to mu minus one से one x square d x. तो ये हो जाएगा टू बाय फाइव एक्स की पावर फाइव, तो वन आ जाएगा सर जी, ये तो नहीं, फाइव बाहर लिख दिया है। यहाँ क्या आ जाएगा टू और बाय थ्री और म्यू, ये आ जाएगा देखो इसका आंसर। तो यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, टू से टू कैंसिल हो रहा है, very good. It means mu is nothing but three by five. और सर थ्री बाय फाइव कितना होता है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स। आप देखें सर ज़ीरो पॉइंट सिक्स क्या ज़ीरो से वन के बीच में है? आप कहेंगे जी ये तो वन के बीच में है, है कि नहीं है सर जी? तो यानी फर्स्ट मीन वैल्यू थ्योरम तो होल्ड करती है सर, सेकंड नहीं करती, बस समझ आ गई बात। चलो जी बहुत बढ़िया, इसका स्क्रीनशॉट लो सर जी। फिर देखो हम लोग जो है वो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जिनमें अपनी कुछ और प्रॉपर्टीज़ का जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा। तो मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, उसके बाद हम लोग उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन कहता है जी, देखें आप, ये क्वेश्चन अगर आपने जेई की प्रिपरेशन करी है ना सर, तो ये क्वेश्चन भी किया होगा, बट ये इस तरीके से नहीं सोचा होगा जैसा अब यहाँ पे हम लोग सोचने वाले हैं। तो क्वेश्चन कहता है जी prove that the function defined on zero से फोर, एफ है, एफ एक्स है और एफ एक्स है मॉड, मॉड एक्स नहीं, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, और यहाँ पर for all values of x that belongs to zero से फोर, ठीक है जी। Is integrable, is integrable, हमें पहले तो यही शो करना है कि ये फंक्शन इंटीग्रेबल है और इसका जो आंसर है सर वो सिक्स आता है, ये भी प्रूफ करना है। आप सर एक बात समझे ज़रा, ये जो अपना एफ एक्स है इसके अंदर जो है ना ज़ीरो से फोर में ये बहुत बारी डिसकंटिन्यू होगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर के बारे में जो लोग नहीं जानते मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या। तो जिनको देखो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के बारे में नहीं पता सर, थोड़ा सा मैं ब्रीफ करता हूँ। इसका मतलब पता है क्या होता है, नियरेस्ट और इससे छोटा इंटीजर। तो 0.6 से छोटा और नियरेस्ट इंटीजर क्या होगा, 0, जैसे 1.9 है, 1.9 से छोटा और नियरेस्ट इंटीजर क्या होगा सर, क्या कह रहे हो, 1 होगा क्या, वेरी गुड। 1.99 है तब भी आंसर क्या ही आएगा, 1। 1.01 है तब भी आंसर क्या आएगा इसका, 1, ठीक है जी। आप देखें ये जो आपका होता है ना ग्रेटेस्ट इंटीजर सर, ये हर इंटीजर वैल्यू पे डिसकंटिन्यूअस है। आप इसका ग्राफ देखेंगे ना अगर कैलकुलस वाली प्लेलिस्ट अगर आप लोगों ने देखी है, नहीं देखी तो सर आप देख लेना, उसमें ग्राफ इसका समझाया हुआ है कि ये जो ग्रेटेस्ट इंटीजर है सर ये हर इंटीजर पे क्या होता है, डिसकंटिन्यूअस। लेकिन आप देखें 0 से 4 में आपके जो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी हैं सर जी वो फाइनाइट है। तो प्रॉपर्टी हम लोगों ने पढ़ी थी क्या कि अगर आपके जो डिसकॉन्टिन्यूअस जहाँ पे फंक्शन होता है, अगर वो पॉइंट सर जी आपके फाइनाइट हैं तो उस केस में आपका ये जो फंक्शन है ये इंटीग्रेबल होता है। समझा था सर ऐसे? आप देखें मैं ऐसे लिख सकता है क्या, एफ एक्स का वैल्यू ज़ीरो रहेगा कब, ज़ीरो से वन के बीच में, वन रहेगी कब सर जी, वन से टू के बीच में, ऐसा ही है। और इसकी वैल्यू जो है टू रहेगी कब, आ, बोलो जी, टू से लेकर थ्री के बीच में, और थ्री रहेगी कब, थ्री से लेकर फोर के बीच में, ऐसा ही है सर जी। तो हम लोग क्या करेंगे, ज़ीरो से four f x d x को तोड़ेंगे, ज़ीरो से one, very good, f x d x, then one से two f x d x plus two से three f x d x and three से फोर। ऐसा ही करेंगे सर जी। देखें आप, आप ज़ीरो से वन के बीच में एफ एक्स का वैल्यू कितना है, ज़ीरो, तो सर जी इस इंटीग्रल का क्या ही हो जाएगा, हैप्पी बर्थडे हो जाएगा। यहाँ पे देखें सर एफ एक्स को क्या सब्स्टिट्यूट कर देंगे, वन, तो इसका इन-, अ, ये तो वन हो गया, तो डी एक्स आ गया, टू माइनस वन, आंसर कितना आ गया सर जी, वन आ गया, ऐसा ही है। यहाँ पर इस इंटी एफ एक्स को क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, टू, टू तो बाहर आ जाएगा, और थ्री माइनस टू कितना हो जाएगा सर जी, वन, प्लस यहाँ क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, देखो थ्री, इतना सारा आसान क्वेश्चन <laughs> यूपीएससी में नहीं आता है, but four minus three one, confidence buildup करने के लिए सर ज़रूरी है। तो देखो ये आ ही गया अपना सिक्स आ गया ना। एक क्वेश्चन और देखें सर इसी बिरादरी का, थोड़ा सा और सीखने को मिलेगा आप लोगों को। मैं लिखता हूँ और उसके बाद जो है सर हम लोग उसको जज करेंगे, और इसके बाद एक बहुत शानदार क्वेश्चन करेंगे हम लोग, आप भी कहेंगे जी वाह जी वाह, मज़ा आ गया जनाब। ये इसमें भी देखो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर ही है। तो सर अब ये कहाँ कहाँ डिसकंटिन्यू होगा, जहाँ जहाँ ये इंटीजर वैल्यू लेगा। मतलब अगर मैं बात करूँ sir at x half, x half पर ये कितना हो जाएगा वन, तो डिसकंटिन्यूअस होगा। और मैं बात करूँ सर एक्स वन पर भी डिसकंटिन्यू होगा ज़ीरो से टू के बीच में, और थ्री बाय टू पे भी क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। क्यों सर जी, थ्री बाय टू पे भी कैसी वैल्यू ले लेगा ये, इंटीजर ही वैल्यू ले लेगा क्या, वेरी गुड। तो यानी इस इंटीग्रल को हम कैसे करेंगे, हम करेंगे ऐसे, ज़ीरो से पहले कहाँ तक तोड़ेंगे, हाफ, ये हो जाएगा एक्स। आप सर ये देखें ज़ीरो से हाफ के बीच में, अ, इसकी वैल्यू क्या रहेगी, ज़ीरो से हाफ मतलब ज़ीरो से वन, तो ये वैल्यू आएगी ज़ीरो, ऐसा ही आएगी सर। मेरे को बताते चलना कमेंट में अगर समझना है तो। वन बाय टू से one x, sir one by two से वन के बीच में ये मतलब वन से टू के बीच में जा रहा है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी वन, ऐसी ही आएगी।
फिर कहाँ से कहाँ जाएंगे, वन से थ्री बाई टू एक्स। वन से थ्री बाई टू जाने का मतलब है टू से थ्री जाना, टू से थ्री जाने में इस पूरे की वैल्यू क्या रहेगी, टू। और लास्ट में कहाँ जाएंगे हम, थ्री बाई टू से, क्या कह रहे हो सर जी, टू पे जाएंगे, वेरी गुड। थ्री बाई टू से टू पे जाना मतलब थ्री से फोर पे जाना, तो उसमें इसकी वैल्यू क्या रहेगी, थ्री, ऐसे ही रहेगी। तो देखें जी आंसर क्या आ जाएगा इसका, तो सर हो गया हैप्पी बर्थडे, नहीं ये हो जाएगा अपना one minus half, very good. और यहाँ पर सर जी ये हो गया टू, इसका इंटीग्रल, अच्छा इतनी तेजी भी नहीं काटनी भैया, इसका integration क्या होगा, एक्स स्क्वायर बाय टू, तो वन बाय टू बाहर ले लेते हैं, एक्स स्क्वायर मतलब one minus one by four plus इसका x square by two, two से टू का हैप्पी बर्थडे, ये हो जाएगा nine by four minus one, इसका हो जाएगा sir ji x square by two, two का square four, three by two का स्क्वायर नाइन बाई फोर, ऐसा ही हो जाएगा। तो क्या कहते हो जी, इसको सॉल्व कर लें। ये कितना आएगा sir, three by four, three by four into में वन बाई टू इस थ्री बाई एट, ये कितना आएगा फाइव बाई फोर, तो मैं इसको टेन बाई एट लिख लूँ सर जी, है ना। और ये कितना आएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस नाइन कितना होता है सर सेवन, और सात या इक्कीस, तो कितना आ जाएगा ये दस और इक्कीस, इकतीस और तीन चौंतीस, चौंतीस बटे आठ। तो इसको काटेंगे उस्ताद जी तो क्या आ जाएगा ये, ये आ जाएगा सत्रह बटे चार आ जाएगा। बहुत बढ़िया। तो इसका क्या करेंगे सर, एक जो है स्क्रीनशॉट निकालेंगे। अभी देखो हम लोग एक क्वेश्चन ऐसा करते हैं सर, आपकी ना तबीयत खुश हो जाए तो मेरे को कमेंट में बताना, मतलब आपका जो है लेक्चर देखना सफल हो जाएगा आज का, अगर ये वाला क्वेश्चन आप समझ गए तो। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। अगेन इसमें जो है एक प्रॉपर्टी का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। अब कौन सी प्रॉपर्टी का करेंगे सर जी वो देखते हैं, क्वेश्चन की नज़ाकत को देखते हुए हम लोग डिसाइड करेंगे। कहता है जी फंक्शन डिफाइन किया हुआ है एफ एक्स, ये लास्ट क्लास में भी इसका जिक्र हुआ था, वन की one by two n when, तो मेरे को ये तो बताने की ज़रूरत है नहीं कि ये इंटीग्रेबल है। सर लास्ट कक्षा में हम लोगों ने इसको देखा था, ये इंटीग्रेबल तो है क्योंकि ये फंक्शन कैसा है, मोनोटॉनिक, ज़ीरो वन। आज कुछ और बात कर रहा है वो इससे, और एफ ऑफ ज़ीरो क्या गिवन है अपने को, ज़ीरो। वो कहता है कि ये फंक्शन इंटीग्रेबल है, is integrable, is integrable on zero comma one, ठीक है जी। ऑल दो, ऑल दो, अब देखो जी ट्विस्ट आ गया मार्केट में, it has, although it has an infinite number of, an infinite number of points of discontinuities, points of discontinuities। कहता है जी आप ये देखें इसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ क्या है, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है। आप लोग समझ पा रहे होंगे सर जी कैसे, मैं थोड़ा सा समझाता हूँ। Also show that, also show that, show that, very good, that 0 से 1 fx dx is nothing but 2 by 3। ये सर जी क्वेश्चन जो है वो कुछ ऐसा है। तो देखिए सर यहाँ पर अब ये क्या कहता है कि फंक्शन इस तरीके से डिफाइंड है ही, तो लास्ट क्लास में हमने देखा ही था कि ये मोनोटॉनिक है तो अपना जो है ये क्या होगा, इंटीग्रेबल तो होगा ही।
आप देखें।
सर आज एक दूसरा कॉन्सेप्ट और सीखते हैं। थोड़ी सी अगर मैं एफ एक्स की वैल्यूज़ लिखूं तो एन को जैसे ही ज़ीरो सब्सटीट्यूट करेंगे ये कितना आ जाएगा 1, तो ये कब है हाफ से लेकर, अ, 1 के बीच में, ऐसा ही है सर जी। फिर ये आ जाएगा one by two, one by two की पावर टू से लेकर हाफ के बीच में। फिर कितना आएगा ये one by two square, one by two की पावर थ्री से लेकर वन बाय टू की पावर टू से लेकर लेकर लेकर, अ, लास्ट में क्या आएगा सर जी, वन बाय टू की पावर एन माइनस वन, ये कब वन माइनस टू की पावर एन से लेकर वन माइनस, अ, वन बाय टू की पावर एन माइनस वन। तो आप देखें सर ये अपना मोनोटॉनिक तो है ही और एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो है, ये तो हम लोगों ने देखा ही था। लेकिन आप सर ये भी देखें ये जो फंक्शन है वो डिसकंटिन्यूअस है। कैसे है डिसकंटिन्यूअस, देखो 1 पे फंक्शन की वैल्यू कितनी चल रही है 1, कोई दिक्कत नहीं थी। हाफ पे वैल्यू कितनी चल रही है सर, हाफ, हाफ से जैसे ही ज्यादा गए 1, तो मिल गया एक पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी। यहाँ देखें सर वन बाय टू स्क्वायर पे मिलेगा एक पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी, क्यों, वन बाय टू स्क्वायर या उससे पहले वैल्यू क्या चल रही है वन बाय टू स्क्वायर, जैसे उससे बाद गए वैल्यू क्या हो गई वन बाय टू। तो आप ये देखेंगे सर इसके अंदर जो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है वो इन्फानाइट है। लेकिन मजे की बात यह है जब सर आप उन पॉइंट्स का सेट बनाओगे ना, क्या बनाओगे उस्ताद जी, सेट बनाओगे, तो उनका लिमिट पॉइंट एक आएगा जीरो। कैसे, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी क्या आ रही है, हाफ आ रहा है, one by two square, one by two cube, one by two four, one by two five, one by two six, one by two seven, ऐसे आ रहा है। तो जब आप ये निकालोगे तो आप देखोगे सर उस सेट का सिर्फ एक लिमिट पॉइंट है, दैट इज जीरो।
और ये प्रॉपर्टी सर हमने पढ़ी थी क्या कि अगर आपका फंक्शन के अंदर डिसकंटिन्यूटी पॉइंट बहुत सारे हैं, लेकिन अगर उसके जो लिमिट पॉइंट्स है वो फाइनाइट हैं, किसके, जो डिसकंटिन्यूटी के जो पॉइंट हैं उनका सेट, अगर उसके लिमिट पॉइंट फाइनाइट हैं, it means function is integrable, hence it is integrable. Sir अब सेकंड पार्ट ये है, ये मसला है सारा का सारा। तो देखो 0 से 1 एफ एक्स डी एक्स को हम लोग कैसे लिखेंगे तोड़कर, हाफ से 1, very good, f x d x plus one by two square से लेकर one by two f x d x, एक दो टर्म और लिख लेते हैं, ये हो जाएगा वन बाय टू क्यूब से लेकर one by two square f x d x से वन बाय टू की पावर एन माइनस एन से लेकर वन बाय टू की power n minus one f x d x, इसी तरीके से हो जाएगा सर। इनकी वैल्यूज थोड़ी सी सब्स्टिट्यूट करते हैं ज़रा, तो ये हो जाएगा हाफ से वन, दर सर हाफ से वन में क्या चल रहा है, ये वन, तो simply d x, very good. One by two square से लेके वन बाय टू के बीच में क्या चल रहा है सर, आप कहेंगे जी one by two, one by two बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा one by two, one by two का स्क्वायर डी एक्स, अच्छा उल्टा लिख दिया, चलो जी। इसके बाद सर देखें वन बाय टू क्यूब से लेके वन बाय टू स्क्वायर में क्या चल रहा है, वन बाय टू स्क्वायर, तो वन बाय टू स्क्वायर क्या आएगा integration से बाहर, आप कहेंगे जी बहुत बढ़िया। अब देखें सर ज़रा, और ऐसे ही लास्ट वाला जो है उसमें क्या जाएगा, वन बाय टू की power n minus one integration से बाहर, ये हो जाएगा वन बाय टू की पावर एन। देखें सर ये इतनी मेहनत जो है आप लोगों के लिए करी जा रही है, तो सर अगर आपको चीज़ें समझ आ रही है ना, तो एक तरीके से हम्बल रिक्वेस्ट है, आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, शेयर करें। तो अब सर बस काम बन जाएगा अपना इतने में। देखो इसको अब सुलटा देंगे हम लोग थोड़ा सा, यहाँ पर ये क्या आएगा one minus one by two, देखते रहना भाई तेजी बहुत कटेगी। यहाँ क्या है वन बाय टू और अंदर क्या आएगा one by two minus one by two का स्क्वायर, वन बाय टू का स्क्वायर। यहाँ क्या है वन बाय टू का स्क्वायर, अंदर क्या आएगा वन बाय टू का square minus one by two का क्यूब से लेकर dot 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 one की पावर, मतलब वन बाय टू की पावर एन माइनस वन, अंदर क्या बचेगा वन बाय टू की power n minus one minus one by two की पावर एन। ऐसा ही आएगा सर जी, क्या कहते हो? चलो जी बहुत बढ़िया। आप देखें सर इसमें ये कितना बचेगा, हाफ One by two, sir LCM ले लें, टू की पावर टू आएगी तो टू माइनस वन सौभाग्य से क्या बचेगा, वन बाय टू की पावर टू। आप देखें सर यहाँ एलसीएम लेंगे तो क्या बचेगा, ये टू की पावर थ्री एलसीएम आएगा क्या, वेरी गुड। तो ऊपर क्या बचेगा, टू माइनस टू ही बचेगा मेरे हिसाब से, ऐसा ही आएगा ना, two minus one, two minus two कह रहा हूँ मैं भी, ये क्या बचेगा sir ji, two minus one, one by two ही बचेगा, क्यूब मतलब ऊपर ही तो वन ही बचेगा ना। इस तरीके से आप लास्ट वाले में भी अगर देखेंगे तो वन बाय टू की पावर एन माइनस वन तो है, अंदर एलसीएम कितना आएगा सर जी, वन बाय टू की पावर एन, और ऐसा जब हम लोग करेंगे तो फिर ये क्या हो जाएगा, देखो टू की पावर एन लेंगे तो यहाँ एन माइनस वन है, एक एन की कमी है नहीं, तो ये टू आ जाएगा, टू माइनस वन अगेन क्या हो जाएगा, वन बाय टू की पावर एन, ऐसा ही हो जाएगा। सर इस पूरे में जो है ना वन बाय टू कॉमन है, ये क्या बचेगा वन, ये क्या बचेगा one by two square. Sir अब आप जो है गेम समझ गए होंगे, टू क्यूब, और यहाँ पे टू कॉमन ले लेंगे तो ये बच जाएगा वन बाय टू की power n minus one, n minus ओ ऐसा बचेगा ना, यहाँ पर टू एन माइनस वन। देखो जब टू कॉमन ले लोगे ये भी क्या आ जाएगा n minus one, n minus one, n minus one क्या हो जाएगा sir ji, two times n minus one, और इसको हम ऐसे लिख ही सकते हैं, नहीं ऐसा इसलिए लिखा है कि ये क्या बन गई है सर अपनी जीपी, और जीपी बन गई है सर जी, सम क्या होता है, फर्स्ट टर्म इसकी वन है तो ये आ जाएगा वन माइनस कॉमन रेशियो कितना चल रहा है वन बाय टू की पावर एन है ना, और नीचे क्या आएगा अपने पास, अच्छा ये है common ratio one by two square, नीचे आएगा one minus one by four, two square basically. तो इसको सर सल्टा दे यहीं पर, क्या कहते हो वन बाय टू, ये कितना हो जाएगा sir ji four minus one that is three by four, three by four तो सर रेसिप्रोकल कर देंगे, ये हो जाएगा फोर बाय थ्री और ये बचेगा one minus one by four की पावर एन, यही बचेगा। तो कुल मिलाकर ये इंटीग्रल सर जी किसके इक्वल आ गया, two by three one minus one by four की पावर एन। जब सर लिमिट लगाएंगे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, क्योंकि आप देख लें एन कहाँ तक जा रहा है, एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, तो ये आ जाएगा two by three one minus one by four की पावर एन। तो ये कितना आ जाएगा सर जी अपना, क्या कह रहे हो, टू बाई थ्री आ जाएगा क्या आंसर, क्या कहते हो सर जी, आ जाएगा टू बाई थ्री, बहुत बढ़िया। तो देखें सर हम लोगों ने जो है वो किस तरीके से इस इंटीग्रल को किया है। मैं उम्मीद करता हूं सर आपको समझ आया होगा किस तरीके से इंटीग्रल को सुलटाया गया है with the help of GP and some basic properties. तो इसका जो है सर आप लोग क्या करें, स्क्रीनशॉट तो ले ही लें, इसको नोट भी कर लें सर, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। इसके बाद जो है क्या कहते हो सर जी, अगला देखें एक सवाल है ना सर जी, अब आप जिद कर ही रहे हो तो देखते हैं। देखो क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है, मैं लिखता हूँ उसके बाद हम लोग उसको सुलटाने की कोशिश करेंगे। तो क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है, लिखता है सर जी मैं। तो क्वेश्चन ये कहता है जी शो that, क्या कहता है जी, show that, show that 1 by pi is greater than equals to 0 से 1 sine pi x 1 by x square dx is less than 2 by pi. Sir यहाँ पे देखो हम लोग जो है ना इसको इस तरीके से करेंगे, मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ। इसमें जो है हम लोग यूज़ करेंगे अपना मीन वैल्यू थ्योरम, लेकिन जनरलाइज वाला। तो यहाँ पे मैं लेट कर लेता हूँ, लेट एफ एक्स इसको 1 divide by 1 plus x square और फाइव एक्स सर जी लेट कर लेते हैं साइन पाई एक्स को। तो देखो जो जनरलाइज मीन वैल्यू थ्योरम है उसकी सर जी कंडीशन क्या होती है कि आपका ये जो फाइव एक्स है ये क्या लेना चाहिए, सेम साइन। आप देखें सर 0 से 1 के बीच में इसका साइन क्या रहने वाला है, सेम ही रहने वाला है, नहीं साइन भैया 0 से 1 रखोगे पॉजिटिव ही आएगा, नहीं पाई तक ही जाओगे ना आप ज़्यादा से ज़्यादा तो पॉजिटिव ही आएगा। तो जनरलाइज्ड मीन वैल्यू थ्योरम जो है वो लग सकती है, जनरलाइज्ड मीन वैल्यू थ्योरम। तो देखो जब ये थ्योरम लगाएँगे तो हम ऐसा बोल सकते हैं क्या, दैट इंटीग्रल 0 से 1 sine pi x divide by 1 plus x square d x will be equals to किसके, म्यू टाइम्स 0 से 1 sine pi x d x. और सर जी ये म्यू कहाँ से कहाँ जो है वो होना चाहिए, म्यू अपना होना चाहिए किसमें, ये जो एफ एक्स है इसके बाउंड्स के बिटवीन, ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा बोल ही सकते हैं। तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं, इसको सुलटा लेते हैं। तो 0 से 1 very good sine pi x 1 plus x square d x mu times ये कितना आ जाएगा सर जी, 0 से 1 minus cos pi x divide by pi, ऐसा ही हो जाएगा। तो थोड़ा सा और करते हैं इसको सॉल्व, ये हो जाएगा 0 से 1 sine pi x one plus x square d x equals to mu. तो सर ये कितना हो जाएगा, cos pi minus one minus minus plus one, बीच में एक माइनस आएगा तो वो फिर कॉस जीरो वन होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग ये बोल सकते हैं क्या सर जी, म्यू कितना आया अपना, म्यू आ गया पाई बाय टू जीरो से one sine pi x, very good, one plus x square d x, ऐसा बोला जा सकता है ना। आप ये देखें सर जी म्यू है क्या, म्यू आपका जो है वो लाई करेगा इसके बाउंड्स के बिटवीन में, यानी म्यू जो है वो इसके इन्फिमम और सुप्रीमम के बीच में ही लाई करेगा, ऐसा ही तो है। तो मैं बोल सकता हूं क्या, then there exist, there exist a c, uh, which belongs to, uh, ये अपना जो इंटरवल है जीरो से वन, ऐसा ही कहता है theorem, which belongs to zero to one such that, such that f of c is equals to mu, ऐसा बोल सकते हैं ना यहाँ पर। तो एफ सी किसके इक्वल हो जाएगा, देखो म्यू के इक्वल। क्यों, आप सर देखिए म्यू है क्या, म्यू जो है वो इसके बाउंड्स के बीच में लाई करेगा, और अगर इसके बाउंड्स के बीच में लाई करेगा तो सर जी एक आपको सी ऐसा ज़रूर मिलेगा जब फंक्शन की वैल्यू किसके इक्वल हो गई होगी, म्यू के इक्वल। आप देखें जी म्यू किसके इक्वल है, इसके इक्वल है क्या, तो हम बोल सकते हैं क्या that f of c is nothing but pi by two, very good, zero से वन साइन पाई एक्स। सर आप ये देख रहे हैं कितनी खूबसूरती से जो है जनरलाइज मीन वैल्यू थ्योरम का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है, नहीं, और थोड़ा सा आपका लॉजिक कि अगर म्यू बाउंड्स के बीच में लाई कर रहा है तो ये बात तो सही है कि फंक्शन कभी ना कभी तो ये वैल्यू लेगा ही लेगा ना सर जी। आप देखेंगे जो one by x square function है ना अपना, ये इंक्रीजिंग फंक्शन है कि डिक्रीजिंग फंक्शन है, चेक कर लेते हैं सर जी। आप देखो वन रखोगे तो कितना आएगा वन बाय टू, टू रखोगे तो क्या आएगा वन बाय फाइव, थ्री रखोगे तो क्या आएगा वन बाय टेन। तो फंक्शन कैसा है, ये डिक्रीजिंग है, तो लिखेंगे since f x is decreasing, और कॉन्टिन्यूस तो है ये जीरो से वन में, तो ऐसे कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये कंडीशन होगी भी या नहीं होगी, नहीं, कॉन्टिन्यूस है जीरो से वन के बीच में दिख ही रहा है। फंक्शन डिक्रीजिंग है तो हम बोल सकते हैं क्या, f of zero will be greater than equals to f of c f of one, ऐसा बोल सकते हैं, कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं है। एफ ऑफ जीरो क्या होगा सर जी, ये होगा वन, ये क्या होगा f of c pi by two zero से वन sine pi x one plus x square d x. F of one क्या होगा सर, वन बाय टू। आप देखें टू बाय पाई से मल्टीप्लाई कर दें इसको तो क्या आएगा ये two by pi greater than और इक्वल्स टू जीरो से one sine pi x one plus x square d x. कितना आ जाएगा सर जी ये, जब करोगे आप टू बाय पाई से तो क्या कहते हो, टू से टू तो कैंसिल हो ही जाएगा, वन बाय पाई बचेगा। आप देखें सर क्या यही इनइक्वालिटी हमें प्रूव करनी थी that two by pi is greater than और इक्वल्स टू दिस इंटीग्रल और greater than equals to one by pi. तो इसका जो है आप लोग क्या करें सर, स्क्रीनशॉट ले लें और मैं ऐसी उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को जो है ये क्वेश्चन समझ आया होगा। इसके बाद देखो एक क्वेश्चन और देखते हैं अपना, अ, जो कि यूपीएससी में आया हुआ है 2008 के अंदर। तो क्वेश्चन को देखते हैं और समझते हैं सर जी कि जो है वो किस तरीके से अपना सॉल्व करेंगे। तो आया हो जी, देखो क्या कहता है, ये भी शो ही करना है हमें। क्वेश्चन क्या कहता है मैं लिखता हूँ। कहता है जी आप जो है वो शो करें, show that limit n tends to infinite, very good, 0 से 1 n times f x divide by 1 plus n square x square d x is equals to pi by 2 f of 0। और ये हमें गिवन है that f x is continuous in 0 comma 1, और ये अपना आया हुआ है सर जी 0 कॉमा 1 में क्या है ये कॉन्टिन्यूस, ये आया हुआ है अपना 2008 के अंदर। ठीक है जी, तो क्या कहते हो सर जी, इसको करें सॉल्व। आप देखें सर, सबसे पहले जो है हम लोग इस इंटीग्रल को इस तरीके से तोड़ सकते हैं क्या, क्या कहते हो, अ, we can write, we can write, हम अपनी मर्जी से नहीं लिख रहे हैं, प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे दैट 0 से 1 n times f x 1 plus n square x square d x can be written as 0 से 1 by root n n times f x. Sir ऐसा क्यों करा है, अभी आप थोड़ी देर में समझ जाओगे। 1 by n square x square d x plus 1 by root n से 1, ऐसा कर ही सकते हैं। अभी हमने देखा ये प्रॉपर्टी जो है डेफिनेट इंटीग्रल्स की, ये आ जाएगा 1 by n square x square d x. तो सर इसकी लिमिट लेंगे तो इन दोनों की ही लिमिट लेंगे, जाहिर सी बात है। तो पहले जो है हम लोग इसको कर लें सॉल्व। देखो जी इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो नाउ ज़ीरो से one by root n n time f x one plus n square x square d x. आप देखें सर यहाँ पर अगर हम वो लगाएँ generalise mean value theorem, first mean value theorem, तो एफ एक्स तो एफ एक्स है, फाइव एक्स मैं लेट कर लेता हूँ इसको, n times one by n square x square. आप देखें सर जीरो से वन बाय रूट एन में इसका जो साइन है वो सेम रहेगा, नहीं, इसका साइन क्या रहेगा, सेम। तो generalised first mean value theorem के अकॉर्डिंग हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम f of let say alpha times n, और अल्फा एन जो है वो एफ एक्स के बाउंड्स uh, के बीच में रहेगा, ऐसा ही है अपना, यही कहना था थ्योरम का। कोई बात नहीं, जीरो से वन ये हो जाएगा one by root n, very good, ये हो जाएगा n divide by one by n square x square d x, ऐसा ही है। और यहाँ पे लिख देंगे जो एफ ऑफ अल्फा एन है, ये जो रामायण है ये किसके बीच में रहने वाली है, बाउंड्स ऑफ एफ एक्स। अभी एफ एक्स के बाउंड्स अपने को गिवन है नहीं, तो कोई बात नहीं, ऐसा लिख देते हैं साइड में कि ये इन्फीमम से ऐसे रहेगी नहीं, और अपना जो ये अल्फा है ये जाहिर सी बात है जीरो से वन बाय रूट एन के बीच में ही रहेगा, ऐसा ही रहेगा सर जी, है ना, क्योंकि इंटरवल यही चल रहा है। देखो अपना जो है, आप देखें यहाँ पर अगर हम लोग एन एक्स को टी ले लें, क्या ले लें सर जी, एन एक्स को टी ले लें तो बात बन जाएगी। तो इधर कर लेते हैं इसको, let n x is equals to t, then n d x is equals to d t. N d x ऊपर बैठा है देखो पूरा का पूरा, तो ये इंटीग्रल जो है ये किस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगा, f of alpha n, alpha भी लिख सकते हो सिंपली, अल्फा एन लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये लिमिट्स कैसे चेंज होंगी, आप जीरो सब्सटीट्यूट करेंगे एक्स को जीरो, और देखें सर आप one by root n substitute करेंगे तो ये कितना जाएगा, रूट एन, ऊपर आ जाएगा डी टी, नीचे आ जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा अपना f of alpha n tan inverse t, very good, zero से रूट एन, तो ये इंटीग्रल आ गया अपना एफ ऑफ अल्फा एन और tan inverse root n minus zero, है ना, क्योंकि टेन इनवर्स जीरो तो जीरो ही होता है। आप देखें सर इस पे लिमिट लगाएँगे, क्योंकि यहाँ पे क्या लगी हुई है अपनी लिमिट, तो यहाँ भी क्या लगेगी, लिमिट लगेगी, जाहिर सी बात है, और सर यहाँ भी क्या लगेगी अपनी लिमिट। तो जब इस पे लिमिट लगाएँगे it means limit n tends to infinite zero से one by root n N time f x one plus n square x square d x, ये किसके इक्वल होगा, limit n tends to infinite, very good, f of alpha n और टेन इनवर्स रूट एन, ऐसा ही होगा। तो सर जब आप लगाएंगे, देखो एन को आप यहाँ अप्रोच करवा रहे हैं इन्फिनिटी, तो ये ज़ीरो और ये भी क्या हो जाएगा ज़ीरो, तो इस केस में अल्फा एन कितना हो जाएगा आपका, ज़ीरो हो जाएगा क्या। तो मैं लिख सकता इस केस में, देखो आप यहाँ से देखो एन को आप इन्फिनाइट अप्रोच करवा रहे हैं तो ज़ीरो और ज़ीरो, तो यानी अल्फा क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा। और सर टेन इनवर्स इन्फिनाइट कितना हो जाएगा, पाई बाय टू। तो यानी इसकी जो लिमिट है इस वाले सर इंटीग्रल की लिमिट क्या आ रही है, pi by two f of zero. हालांकि हमें प्रूफ यही करना है, अभी सर ये भी तो बाकी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद देखो सेकंड वाले को भी जो है हम लोग सॉल्व करते हैं, तो सेकंड वाले को यही कर लें सॉल्व, क्या ही दिक्कत है, है ना। इसमें भी हम कोशिश करेंगे क्या ही लगा दें जनरलाइज्ड मीन वैल्यू थ्योरम, क्योंकि मामला ठीक ठाक ही चल रहा है इसमें भी। तो यहाँ पे देखो इस इंटीग्रल को जब लपेटेंगे वन बाय रूट एन से लेकर one, n time f x, very good, one plus n square x square d x. यहाँ पे सर एफ एक्स तो एफ एक्स है, वही फाइव एक्स लेट कर लेता हूँ मैं किसको, one, n divide by one plus n square x square. आप ये देखेंगे sir one by root n से वन के बीच में इसका जो साइन है वो क्या ही चल रहा है, सेम ही चल रहा है, नहीं। तो जनरलाइज मीन वैल्यू थ्योरम है जी अपनी जिंदाबाद। इसको हम लोग कैसे लिख सकता है, हम लिख सकता है इसको एफ ऑफ, अगेन इसको बीटा एन लिख लेते हैं, वन बाय रूट एन से लेकर वन और इसका integration नहीं, ऐसा ही करेंगे। और यहाँ भी वही कंडीशन है कि जो अपना ये बीटे भाई साहब हैं, बीटे भाई साहब कहाँ से कहाँ होंगे, वन बाय रूट एन से लेकर वन के बीच में, ऐसा ही होगा। आप देखें सर यहाँ भी वही टी लेंगे हम लोग एन एक्स को, तो लिखेंगे let n x is equals to t, तो n d x is equals to d t. तो इंटीग्रल किस तरीके से ये कन्वर्ट होगा, ये हो जाएगा एफ बीटा एन। सर आप ज़रा इसको रखें, अ, वन बाय रूट एन, तो ये नीचे बचेगा रूट एन, और यहाँ पे वन रखेंगे तो कितना आ जाएगा, ये एन आ ही जाएगा, क्या कहते हो, आ जाएगा ना, बहुत ही बढ़िया। और यहाँ क्या आएगा सर जी अपना d t one by t square, तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, f of beta n, very good, सीधा लिख दूँ क्या, tan inverse n minus tan inverse root n, ऐसा ही हो जाएगा। अब देखो जब लिमिट लगाएंगे इसके ऊपर तो क्या आएगा ये? लिखेंगे लिमिट। तो अब देखो आपको समझ आ रहा होगा सर ये यूपीएससी में आया हुआ है और सन है इसका 2008। क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, बस ये प्रॉपर्टीज़ का खेल है सारा इसके अंदर। तो limit n tends to infinity f of beta n tan inverse minus tan inverse root n. जब सर एन इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो ये क्या आ जाएगा बीटा जीरो से वन के बीच में, ठीक है। आप देखें सर ये क्या हो जाएगा पाई बाय टू, और ये भी क्या हो जाएगा सौभाग्य से pi by two. Pi by two में से पाई बाय टू गया तो सर इसका क्या आ जाएगा हैप्पी बर्थडे। यानी ये वाली जो लिमिट है ये किसके इक्वल है सर जीरो, और ये वाली लिमिट है pi by two times f of zero. तो कुल मिला के ये जो लिमिट है ये किसके इक्वल आ गई pi by two times f of zero. क्या देखें सर यही प्रूफ करना था हमें। बहुत बढ़िया, इसका जो है सर स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग। तो देखिए जी मेरी तरफ से जो है अब Riemann integral हो गया है कंप्लीट। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्लास से सर वो दूसरे वाला इंटीग्रल स्टार्ट करना है हम लोगों ने। सर समझ आया आज का तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और ज़्यादा अच्छा लगा है समझ आएगा अच्छे से तो दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया सर आप लोगों का टाइम देने के लिए। मैं आपसे जल्द मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।